हेलो दोस्तों, class 10 it में आज हम लोग बात करने वाले हैं अपने एम्प्लॉयबिलिटी के एक और नई यूनिट को लेकर के। तो आज अपनी जो यूनिट है दोस्तों उसका नाम है ICT Skills. ठीक है, इसमें हम लोग जो बात करेंगे वो तीन बड़े लेवल पे टॉपिक्स होंगे। एक अपने पास है ऑपरेटिंग सिस्टम, फिर हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर फाइल और फोल्डर को कैसे मैनेज करें वो टॉपिक है, और थर्ड पे हम लोग अपने डेटा की सिक्योरिटी को लेकर के बात करने वाले। तो आज का जो अपना टॉपिक है दोस्तों वो क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम का मतलब क्या होता है, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो हमारे पूरे कंप्यूटर सिस्टम को ऑपरेट करता है। यानी कि अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, हमारे कंप्यूटर में, हमारे मोबाइल में या जो भी दूसरे डिवाइसेज है, जैसे कि स्मार्ट टीवी है या फिर आपके पास में जो स्मार्ट वॉचेज है, या घर में अगर आपने देखा होगा तो माइक्रोवेव ओवन है या फिर अपने पास में वॉशिंग मशीन है, ऐसे जितने भी डिवाइसेस होते हैं दोस्तों, इन सभी के अंदर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो डायरेक्ट हार्डवेयर के साथ इंटरेक्ट करता है और उस सॉफ्टवेयर को हम लोग यहाँ पर क्या बोलते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम कॉमन कौन-कौन से जो हम लोग यूज करते हैं, हमारे कंप्यूटर के लिए कौन-कौन से हैं, हमारे मोबाइल के लिए कौन-कौन से हैं। इसी तरीके से इसके साथ-साथ हम बात करेंगे इनके फंक्शंस क्या होते हैं, इनके टाइप्स क्या होते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट जो है विंडोज 11 जो हम लोग अभी इन दिनों में यूज करते हैं। तो ये विंडोज 11 क्या है, उसके की फीचर्स क्या है, ऐसे कुछ टॉपिक्स को हम लोग एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अपने पास आता है यहाँ पर एजेंडा। एजेंडा में हम लोग यही बात करेंगे कि कंप्यूटर क्या होता है। अब कंप्यूटर जो है वो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर होते हैं, आप जानते हैं, उसमें हम इनको यूज करते हैं। तो कंप्यूटर में हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर दोनों हैं। हम लोग यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो टॉपिक देखने वाले हैं वो अपने पास है ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम के एक टाइप का सॉफ्टवेयर, तो हम बात करेंगे सॉफ्टवेयर क्या होता है, फिर हम बात करेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, कॉमनली कौन-कौन से हम लोग ओएस को यूज करते हैं, मोबाइल बेस्ड कौन-कौन से ओएस होते हैं, ओएस के फंक्शंस क्या है, इसी टाइप से उनके टाइप्स क्या, और विंडोज 11 जो अपने पास ऑपरेटिंग सिस्टम है इसको हम लोग लेकर के बात करने वाले हैं। अब देखिए हम लोग यहाँ पहले बात कर लेते हैं दोस्तों कंप्यूटर को लेकर के कि आखिर कंप्यूटर क्या होता है, क्योंकि ओएस किस पे काम करवा रहे हैं हम लोग, कंप्यूटर पे। हमारा मेन टॉपिक कौन सा है, कंप्यूटर। हम कंप्यूटर के बेस पर अगर बात करेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम को तो ज्यादा हमें समझ में आएगा। अब देखिए कंप्यूटर होता है क्या, हम लोग जानते हैं दोस्तों कि हम हमारे कंप्यूटर के अंदर क्या करते हैं, डेटा भेजते हैं। तो डेटा किसके थ्रू भेजते हैं हम लोग, उसके लिए यूज करते हैं हम लोग अपने कोई इनपुट डिवाइसेस। इनपुट डिवाइसेस जाएगा, यानी इनपुट डिवाइसेस क्या करेगा, हमारा डेटा लेकर के जाएगा, और कहाँ लेकर के जाएगा, तो ये लेके जाता है दोस्तों सिस्टम यूनिट में। ठीक है, सिस्टम यूनिट क्या होता है, वो डिवाइस जिसमें, जिसको हम लोग कॉमनली लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, सीपीयू बॉक्स। सीपीयू बॉक्स जिसके अंदर डेटा आप भेजते हैं, और यहाँ पर हमारा डेटा क्या होगा दोस्तों, प्रोसेस होगा। और प्रोसेस हो जाने के बाद हमको क्या मिलता है यहाँ पर, उसका एक आउटपुट। आउटपुट कहीं भी हो सकता है, जैसे हो सकता है मॉनिटर पे देख रहे हैं या प्रिंटर से प्रिंट करा रहे हैं, स्पीकर पे आप सुन रहे हैं, इनपुट डिवाइसेस भी अलग अलग टाइप के होते हैं, जैसे कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, जॉयस्टिक हो गया, स्कैनर हो गया, या फिर आपके पास में माइक हो गया, वेब कैमरा हो गया, optical character reader, optical mark reader, ऐसे बहुत सारे डिवाइसेस होते हैं जिनके थ्रू हम डेटा भेजते हैं, डेटा प्रोसेस होता है और डेटा प्रोसेस होके क्या बन जाता है, इंफॉर्मेशन। और ये जो इंफॉर्मेशन है, ये इंफॉर्मेशन हमको कहाँ दिखती है, अपने आउटपुट डिवाइसेस पे। हम लोग ये भी जानते हैं कि हमारा जो कंप्यूटर होता है वो बाइनरी लैंग्वेज पे काम करता है। बाइनरी यानी कि वन और जीरो पे काम करता है, क्योंकि कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। हम लोग यहाँ अगर इसकी डेफिनेशन देखेंगे तो अभी इसमें आएगा a computer is an electronic device. अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को लेकर के तो ये क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का मतलब है दोस्तों ऐसी मशीन जो इलेक्ट्रिक से चलती है। और हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि जो इलेक्ट्रिक है उसकी जो पल्स होती है वो दो टाइप की होती है, ठीक है। एक तो कौन सी हो गई हमारे पास में पॉजिटिव और दूसरी हमारे पास हो जाएगी नेगेटिव। इस पॉजिटिव को दोस्तों हम लोग यहाँ पर हाई पल्स भी कहते हैं और जो नेगेटिव होती है उसको हम लोग लो पल्स भी कहते हैं। हाई को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं वन के साथ और लो को रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग जीरो के साथ। तो हम लोग कहते हैं कि कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, इसलिए वो इलेक्ट्रिक पल्स को ही समझता है, इलेक्ट्रिक पल्स को ही प्रोसेस करता है, इलेक्ट्रिक पल्स को ही वो स्टोर करता है और आउटपुट पे भी भेजता है। तो इलेक्ट्रिक पल्स क्या हो गई, या तो पॉजिटिव नेगेटिव, हाई या लो, या फिर वन और जीरो। और दोस्तों ये जो वन और जीरो है वो हमारे पास है दो नंबर। इन दो नंबर्स को अगर हम बोले तो हम कहते हैं बाइनरी। बाइनरी मतलब बाई मतलब जैसे बाई लैंग्वेज होता है दो, और नरी मतलब नंबर हो गए। तो बाइनरी क्या हो गया आपके पास, दो नंबर हो गए, ठीक है। इस दो नंबर में आपके पास या तो वन होगा या फिर जीरो होगा, और वन और जीरो को ही हमारे कंप्यूटर में प्रोसेस किया जाता है। इसका मतलब हो गया कि हमारे कंप्यूटर में अगर हम लोग कोई गेम खेल रहे हैं तो क्या होगा दोस्तों, one zero one zero zero one ऐसा ही कुछ होगा। आप मूवीज देख रहे हैं वन जीरो के फॉर्म में होगा। आप यहाँ पर दोस्तों कोई डॉक्यूमेंट बना रहे हैं या आप एक्स वाई जेड कोई भी काम कर रहे हैं तो वो हमारा काम वन और जीरो के फॉर्म में ही करता है हमारा कंप्यूटर। एक इंपॉर्टेंट नाम सुना होगा आपने कभी, A L U, arithmetic and logic unit. तो हमारे कंप्यूटर में केवल अर्थमेटिक और लॉजिकली टास्क होते हैं। अर्थमेटिक मतलब प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड या फिर मॉड्यूलस। तो हमारा कंप्यूटर दोस्तों नंबर्स के ऊपर अर्थमेटिक ऑपरेशन करता है, इसलिए हम लोग कई बार ऐसा भी कहते हैं कि कंप्यूटर क्या है हमारे पास एक कैलकुलेटिंग डिवाइस है, क्योंकि वो केवल कैलकुलेशंस का ही काम करता है। तो हम लोग इसकी डेफिनेशन देखते हैं दोस्तों, कंप्यूटर क्या है, a computer is an electronic device that process and store information, जो डेटा को प्रोसेस करता है और उसको इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है, ठीक है। फिर हम लोग बात करेंगे it takes input from the user, जो यूजर के थ्रू इनपुट करवाता है और उस डेटा को, जो भी आपने डेटा भेजा है उस टास्क को परफॉर्म करता है, या हम लोग कहेंगे उस पर कैलकुलेशंस करता है और साथ में हमको एक आउटपुट प्रोवाइड करता है।
Computers are used for various activities like typing document, हम इसमें डॉक्यूमेंट्स बना सकते हैं, ब्राउजिंग द इंटरनेट, हम इसमें इंटरनेट चला सकते हैं, प्लेइंग गेम्स, हम गेम्स खेल सकते हैं, ऐसे और भी बहुत सारे काम हम लोग यहाँ करते हैं। इसी तरीके से दोस्तों हम बात करेंगे कि computer consist of two things, यानी कि एक हार्डवेयर और एक सॉफ्टवेयर। कंप्यूटर दो चीजों से बना है, एक हार्डवेयर से और एक सॉफ्टवेयर से। हार्डवेयर का मतलब क्या है? वो सारे फिजिकल कंपोनेंट जो हमको कंप्यूटर में दिखते हैं। अगर मैं कंप्यूटर बंद भी करता हूं, अगर मैं स्विच ऑफ कर देता हूं, अभी भी जो चीजें मुझे दिख रही है कंप्यूटर पे वो सब के सब आपके पास हार्डवेयर है। जैसे मुझे कीबोर्ड दिख रहा है, माउस दिख रहा है, मॉनिटर दिख रहा है, प्रिंटर दिख रहा है। अगर मैं कंप्यूटर के कैबिनेट को खोलता हूं, मतलब सीपीयू बॉक्स का को अगर मैं खोलता हूं तो अंदर मदरबोर्ड दिख रहा है, रैम दिख रही है, रोम दिख रहा है, डीवीडी राइटर है, या फिर आपके पास हार्ड डिस्क है। जो भी डिवाइसेस आपको दिख रहे हैं, फिजिकली जो डिवाइसेस हैं, वो तो क्या है, हार्डवेयर। अब दोस्तों उन हार्डवेयर से आपको क्या है, काम करवाना है। तो काम करवाने के लिए हार्डवेयर को क्या है, कोई ना कोई इंस्ट्रक्शंस देगा, कोई ना कोई कमांड देगा। वो जो कमांड दिए जाते हैं उन कमांड को हम लोग क्या बोलते हैं, सॉफ्टवेयर। तो यहां हम बात करते हैं सॉफ्टवेयर क्या है। Software is a set of instructions और प्रोग्राम्स। हम क्या बोल सकते हैं, सॉफ्टवेयर क्या है? Software is a program, software is a set of instructions जो क्या करते हैं, tells a computer how to perform specific task, जो कि हमारे कंप्यूटर को बताता है कि क्या काम करना है, कैसे काम करना है। It's includes everything from operating system. ये क्या करता है, हमारे कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज करता है, जो सारे काम कराता है, जैसे कि विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया। इसके साथ साथ में दोस्तों हमारे सॉफ्टवेयर जो हैं वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स भी होते हैं, जैसे कि एम एस वर्ड है, एक्सेल है, पावर पॉइंट है, फोटोशॉप है, या फिर हमारे पास में जो पीडीएफ फाइल्स हैं उनको देखने का सॉफ्टवेयर हो गया, गेम्स का सॉफ्टवेयर हो गया, गाने सुनने हैं आपको वीएलसी प्लेयर, मीडिया प्लेयर, या फिर आपके पास व्हाट्सएप हो गया, यूट्यूब हो गया, ब्राउजर हो गया, ये सारे के सारे आपके पास में एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में आते हैं। अब हम बात करेंगे कि जो सॉफ्टवेयर है वो बेसिकली फिर से दो मेजर पार्ट में, दो मेजर टाइप में डिवाइड हो जाते हैं, एक है सिस्टम सॉफ्टवेयर और एक है अपने पास एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अब सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होता है दोस्तों, ऐसे सॉफ्टवेयर जो डायरेक्ट हमारे कंप्यूटर के हार्डवेयर को इंस्ट्रक्शंस देते हैं, ठीक है। मतलब रैम से काम करवाना है, सीपीयू से काम कराना है, मतलब जो प्रोसेसर है उससे काम कराना है, डेटा को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाना है, हार्ड डिस्क से डेटा रैम में आएगा, रैम से वो डेटा पेन ड्राइव में जाएगा, वो डेटा मॉनिटर पे डिस्प्ले करवाना है, या हमारे फाइल्स पे जो सिक्योरिटीज है उसको देखना है, नेटवर्क को देखना है, रिसोर्सेज को देखना है, इनपुट आउटपुट को देखना है, जो भी काम होते हैं दोस्तों वो सारे के सारे काम कौन कराता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर।
और अब वो जो काम करवाने उसके लिए कोई स्पेसिफिक काम करना है, जैसे व्हाट्सएप चलाना है, नेटफ्लिक्स चलाना है, तो वो जो काम आप करवा रहे हैं वो काम कौन करता है? हमारा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो इन्हीं को वापस देखेंगे दोस्तों, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो पहला है आपके पास सिस्टम सॉफ्टवेयर, क्या करता है? कंट्रोल्स कंप्यूटर्स इंटरनल फंक्शनिंग। हमारे कंप्यूटर की जो इंटरनल फंक्शनिंग है वो तो देखता है हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर, मतलब हार्डवेयर से कैसे काम कराना है, उसकी फंक्शनिंग को ये मैनेज करता है, कंट्रोल करता है। और साथ में जो पेरिफेरल डिवाइसेज हैं, जैसे कि हमारा मॉनिटर है, प्रिंटर है, या हमारी पेन ड्राइव है, या जो भी दूसरे स्टोरेज डिवाइसेज हैं, उन सभी को ये कंट्रोल भी करता है। कौन है? सिस्टम सॉफ्टवेयर। मैं कह सकता हूं दोस्तों जितने भी हार्डवेयर्स हैं उन सभी को मैनेज करता है सिस्टम सॉफ्टवेयर। और दूसरा नाम अपने पास दोस्तों यहाँ पर जो आता है वो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, जिसको शॉर्ट में हम लोग ऐप भी कहते हैं। ये क्या होते हैं दोस्तों? ऐसे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो किसी स्पेसिफिक टास्क के लिए डेवलप किए जाते हैं। जैसे मुझे अगर एक डॉक्यूमेंट बनाना है तो दोस्तों मैं एम एस वर्ड यूज करूंगा, मुझे कोई स्प्रेडशीट प्रोग्राम बनाना है मैं एक्सेल को यूज करूंगा, ऐसे अगर मेरे को फोटो एडिटिंग करनी है तो मैं फोटोशॉप को यूज करूंगा, अगर मुझे इंटरनेट चलाना है तो दोस्तों मैं शायद कोई ब्राउजर यूज करूं, चाहे वो मोजिला फायरफॉक्स हो, गूगल क्रोम हो या फिर दूसरे कोई भी। मुझे यूट्यूब देखना है तो ऐप यूज करूंगा, मुझे कोई फाइल क्रिएट करनी है, मुझे ईमेल चलाना है, ऐसे बहुत सारे काम के लिए अलग-अलग एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स भी होते हैं। और ऐसे ही हमारे पास यहाँ पर अलग-अलग टाइप के सिस्टम सॉफ्टवेयर्स भी होते हैं। अब दोस्तों अगर हम देखें यहाँ पर तो हमारे पास आता है मेन टॉपिक जो है अपना ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। आप अपना दोस्तों मोबाइल ऑन करते हैं तो क्या होगा, सबसे पहले आपका आईओएस जो कि आपके मोबाइल का एक ऑपरेटिंग सिस्टम है वो रन होगा, या नहीं तो आपके फोन के अंदर अगर एंड्रॉयड है तो वो स्टार्ट होगा, अगर आपके पास कंप्यूटर है तो उसमें दोस्तों विंडोज स्टार्ट होगा, या आपके पास लाइनक्स है तो फिर वो स्टार्ट हो जाएगा। तो जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम आपके कंप्यूटर में है वो आपका शुरू हो जाएगा। तो जैसे ही आप अपने कंप्यूटर को ऑन करते हैं, the first program that loads on your computer when you switch on the system is called operating system. ठीक है, अब ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है दोस्तों, ये हमारा एक मेन सॉफ्टवेयर होता है जो कि हमारे पूरे कंप्यूटर को ऑपरेट करता है या कंट्रोल करता है। ये हमारे हार्डवेयर्स को दोस्तों मैनेज करता है और साथ-साथ में हमारे दूसरे जो प्रोग्राम्स हैं, किन प्रोग्राम को रन कराना है, उनको क्या-क्या फीचर्स अवेलेबल कराने हैं, उनको क्या-क्या, आ, कह सकते हैं फैसिलिटीज प्रोवाइड करानी, उनको इंटरफेस प्रोवाइड कराना, ये सारे काम भी हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। साथ में कहूंगा and helps everything works together smoothly. साथ में हर काम को बहुत अच्छे से कराने के लिए, हर काम के लिए हमारा ओएस ही रेस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, इसके कुछ एग्जाम्पल है जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज है, एप्पल का मैक ओएस है, ऐसे ही लाइनक्स है, ऐसे ही हमारे पास गूगल का एंड्रॉयड है। तो ये कुछ आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। मोबाइल पे तो ये दो कॉम-, कॉमनली हम लोग दोस्तों यूज भी करते हैं। इसी टाइप से हम बात करेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम में कि ये और बहुत सारे काम करता है। क्या कंट्रोल करता है, मॉनिटर करता है हमारे कंप्यूटर में जो भी प्रोग्राम रन हो रहा है, जो भी एप्लीकेशन, जो भी प्रोग्राम रन हो रहा है उसका एग्जीक्यूशन ये कंट्रोल करता है, मॉनिटर करता है। और साथ साथ में हम लोग कहेंगे हमारे कंप्यूटर में जो भी बेसिक टास्क है उनको परफॉर्म करता है, जैसे कि हमारे इनपुट को रिकॉग्नाइज करना, जैसे कीबोर्ड क्या भेज रहा है, मॉनिटर पे क्या कुछ आ रहा है, फाइलों को मैनेज करना है, हमारे फोल्डर्स यानी कि डिक्शनरीज को यहाँ पर मैनेज करना है, डायरेक्टरीज को। ऐसे ही हमारे जो दूसरे स्टोरेज डिवाइसेस हैं, हमारी पेन ड्राइव, हमारी हार्ड डिस्क, हमारा एसएसडी, हमारा डीवीडी राइटर, उन सभी डिवाइसेस को और उसके अलावा भी अगर कुछ बचता है, जितने भी पेरिफेरल डिवाइसेस है उन सभी को कंट्रोल ये करता है ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, it is a program that act as an interface. ये एक बड़ी लाइन है दोस्तों, ये हमारे कंप्यूटर के हार्डवेयर और दूसरे सॉफ्टवेयर के बीच में एक इंटरफेस भी होता है। देखिए जनरली अगर मैं आपसे बात करता हूं तो आप अपने कंप्यूटर पे या मोबाइल में क्या काम करते हैं, आप मोबाइल चलाएंगे तो एंड्रॉयड तो है, आईओएस तो है, लेकिन आप यूज क्या करते हैं, मोस्टली ऐप्स को यूज करते हैं। मैं अपने फोन में इंस्टाग्राम चलाऊंगा या फेसबुक चलाऊंगा या उसका कैमरा यूज करूंगा, या फिर दोस्तों मैं हो सकता है कि जैसे यूट्यूब के ऐप हो गई या ऐसे दूसरे ऐप जो भी मेरे काम आने वाले हो, चाहे मेरे स्कूल से रिलेटेड ऐप हो कोई भी, या ब्राउजर वगैरह कुछ भी, वो मैं यूज करता हूँ। तो जनरली दोस्तों क्या होता है, जो यूजर होता है वो यूज किसको करता है, एप्लीकेशन प्रोग्राम को, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर या ऐप को। वो ऐप जो है वो डायरेक्ट हार्डवेयर को इंस्ट्रक्शंस नहीं दे सकती, मतलब आपके व्हाट्सएप में इतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि वो डायरेक्ट आपके मोबाइल के हार्डवेयर को इंस्ट्रक्शंस दे सके, या मेरे पास माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, एक्सेल में, पावर पॉइंट में इतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि वो मेरे डायरेक्ट कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शंस दे दे हार्डवेयर को। तो क्या होता है दोस्तों, हमारा जो ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ठीक है, जिसको हमने बताया कि क्या करना है, ये जाके रिक्वेस्ट करता है ऑपरेटिंग सिस्टम को। ऑपरेटिंग सिस्टम वो मेन सॉफ्टवेयर जो सारे काम करेगा और करवाएगा। फिर ये ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो जाकर के कहता है हार्डवेयर को, भाई तुझे ये काम करना है, ठीक है। अगर हार्डवेयर कर सकता है तो बोल देगा ओएस को ठीक है मैं कर दूंगा, और नहीं कर सकता है तो ये वापस इन्फॉर्म किसको करेगा, ऑपरेटिंग सिस्टम को। ओएस किसको बोलेगा, एप्लीकेशन को, और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वापस किसको बताएगा, यूजर को। तो कोई भी काम करने के लिए जब आप अपने कंप्यूटर मोबाइल को कहते हो तो आपका जो इंस्ट्रक्शंस कमांड जाता है एप्लीकेशंस के थ्रू ओएस के पास, ओएस उस काम को करना है या नहीं करना है ये हार्डवेयर को बोलता है, हार्डवेयर उस काम को करके फिर रिजल्ट देता है।
आपको ये छोटी सी बात दोस्तों समझ में आ गई होगी। ऐसी हम बात कर सकते हैं ओएस में कि कुछ पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम भी हमारे पास होते हैं, जैसे कि विंडोज है, मैक है। विंडोज माइक्रोसॉफ्ट का है, मैक ओएस एप्पल का है, लाइनक्स है दोस्तों जिसके बहुत सारे आपके पास डिस्ट्रीब्यूशंस आते हैं। हो सकता है आपने कभी यूबंटू यूज किया हो या फेडोरा यूज किया हो या फिर डेबियन यूज किया हो, काली यूज किया हो, ऐसे बहुत सारे अलग अलग टाइप के वर्जन अपने पास अवेलेबल है। ठीक है, तो यहाँ इमेज में देख सकते हैं आपके पास काली आ गया, फेडोरा आ गया, या फिर यूबंटू आ गया, लाइनक्स है ही आपके पास, मैक है, या फिर एक बॉस नाम अभी मैं बताने वाला हूँ, विंडोज है। ये सब कहीं ना कहीं आपके पास ऐसे नाम है जो आप जरूर इन दिनों में देखते होंगे। अच्छा, गूगल का भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसको बोलते हैं क्रोम ओएस है। इसी टाइप से हमारे पास यूनिक्स भी होता है, यानी कि Uniplex information and computing system. ये जो है वो सी लैंग्वेज जो आपने कभी नाम सुना हो, सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, उसके बेस पर ये डेवलप किया गया है। एक नाम आता है दोस्तों सोलेरिस, जो कि सन माइक्रो सिस्टम ने बनाया था और बाद में सन माइक्रो सिस्टम को ओरेकल कॉर्पोरेशन ने खरीद लिया, तो सोलेरिस आज जो है वो ओरेकल का है। एक रेड हैट है, आपने नाम सुना होगा। एक बॉस है जो कि भारत का ही है, भारत ऑपरेटिंग सिस्टम सॉल्यूशन। तो ऐसे कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम हैं, इनमें भी अगर हम बात करें दोस्तों तो ये तीन जो है वो बहुत ज्यादा पॉपुलर है हमारे कंप्यूटर्स के लिए। और साथ साथ में दोस्तों कुछ हमारे पास मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम भी होते हैं, जैसे उसमें अगर हम बात करें तो एंड्रॉयड और आईओएस बहुत ज्यादा पॉपुलर होता है। तो मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है दोस्तों, मोबाइल डिवाइसेस पे चल सकते हैं, जैसे कि स्मार्टफोन पे, टैबलेट पे, या वियरेबल डिवाइसेस जो आते हैं जैसे स्मार्ट वॉच वगैरह, एंड्रॉयड सपोर्टिंग उस पे काम करता है। ठीक है, इसमें पॉपुलर है एंड्रॉयड और आईओएस है, एक हार्मनी ओएस है आपके पास। ऐसे विंडोज फोन बंद हो गया और ब्लैकबेरी भी आपका डिसकंटिन्यू हो चुका है अब आपके पास। तो विंडोज जो है, जो हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट कंपनी है, उसने विंडोज नाम से एक फोन निकाला था, जो कि विंडोज मोबाइल का जो आपके पास आता है ऑपरेटिंग सिस्टम, उसके बेस पे लाया था नोकिया कंपनी को खरीद के। और अब वो जब पूरा पिट गया तो वो फिर से वापस नोकिया के नाम से आया है और एंड्रॉयड को लेकर के आया। और एंड्रॉयड जिसने बनाया दोस्तों उस कंपनी का नाम है गूगल। इसके साथ साथ में ब्लैकबेरी है, वो भी बंद हो चुका था। अब ब्लैकबेरी अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को छोड़ के ये भी वापस आ गया है एंड्रॉयड पे। तो अगर आज बात करें दोस्तों स्मार्टफोन की कैटेगरीज में एंड्रॉयड और आईओएस दो ही है जो चल रहे हैं, लेकिन अगर आपके पास फीचर्ड फोन है, ठीक है, तो इसमें यानी कि नॉन स्मार्टफोन है, तो इसमें दोस्तों हम लोग यूज करते हैं काई ओएस को लेकर के। और साथ में हमारे पास पहले जो है वो नोकिया में सिम्बियन या फिर सीरीज 30, सीरीज 40 इस नाम से भी ऑपरेटिंग सिस्टम्स अपने पास अवेलेबल थे। तो ये जो आपके पास काई ओएस है दोस्तों, ये अपने पास में जो फीचर फोन है उसमें यूज होता है। इसमें व्हाट्सएप, यूट्यूब ये सब भी चलता है। सिम्बियन बहुत पहले हम लोग यूज करते थे, सीरीज 30 जो है वो उसके अंदर कॉलिंग फीचर, टेक्सटिंग फीचर भी था। सीरीज 40 के अंदर हमारे पास इंटरनेट ब्राउजिंग ऐसे फीचर्स, एडवांस फीचर भी थे। ऐसे ही अपने पास में न्यूक्लियस या फिर अपने पास में ट्रेडेक्स नाम के भी अलग अलग टाइप के ऑपरेटिंग सिस्टम मोबाइल के होते हैं। इसी तरीके से हम बात करेंगे दोस्तों फंक्शंस को लेकर के। अब हमारे कंप्यूटर में जो भी काम होता है, कुछ भी काम होता है, वो सब हमारा ओएस कराता है। जैसे इसके कुछ कॉमन अगर हम बात करें तो अपने पास आता है प्रोसेस मैनेजमेंट। हमारे कंप्यूटर में जो कुछ भी काम हो रहा है, ठीक है, यानी कि प्रोसेसिंग का जो काम है वो सब हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम कराता है। अगर मैं बात करता हूँ, आपने सुना होगा कि हमारे कंप्यूटर में ड्यूअल ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। ड्यूअल ऑपरेटिंग या ऑपरेटिंग सिस्टम की अगर मैं बात कर रहा हूँ, मान लो प्रोसेसर को लेकर के बात करता हूं, तो एक तो क्या है कि आपने जो डेटा भेजा वो डेटा प्रोसेस हुआ और निकल गया, आउटपुट मिल गया। एक होता है हमारा जो प्रोसेसर है वो दो पार्ट में भी डिवाइड हो जाता है, आधा यहाँ प्रोसेस होता है, आधा यहाँ प्रोसेस होता है। इसको अपन क्या बोलते हैं, ड्यूअल कह सकते हैं प्रोसेसर आपके पास, ठीक है। इसी टाइप से ड्यूअल के साथ साथ हम लोग बात कर सकते हैं यहाँ पर कि क्वाड कोर भी होता है, ड्यूअल कोर प्रोसेसर भी होता है, क्वाड कोर भी होता है, ठीक है। क्वाड कोर में क्या होता है, चार, ठीक है, ड्यूअल में दो, ऐसे हेक्सा में छह होते हैं, आठ होते हैं ऑक्टा कोर में। तो ऐसे आपके पास आपका प्रोसेसर अलग अलग पार्ट में डिवाइड होता है। अब प्रोसेसर के किस हिस्से में कौन सा डेटा प्रोसेस होने जाएगा, सीयू से डेटा लाना, एएलयू को भेजना, एएलयू से रजिस्टर में जाना, वापस आना, जितने भी टाइप का काम होता है ये सारे काम दोस्तों हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम कराता है। तो हैंडल द क्रिएशन, शेड्यूलिंग और जो भी प्रोसेस है उसका टर्मिनेशन, ये सब काम ऑपरेटिंग सिस्टम कराता है। Ensure that multiple processor can run simultaneously without interference. तो आप मल्टीपल प्रोसेसर, यानी कि जो मैं कह रहा था आपको dual core, quad core, octa core, hexa core, जो भी सब ये मैनेज करता है। दूसरा है आपके पास दोस्तों मेमोरी मैनेजमेंट। जितनी भी टाइप की मेमोरीज है, चाहे वो रैम हो या फिर वो कैशे मेमोरी हो या वो रजिस्टर हो, या फिर अगर हम बात करते हैं, आपने एक नाम सुना होगा वर्चुअल मेमोरी, तो जितनी भी टाइप की मेमोरी है उनके लिए दोस्तों स्पेस, मेमोरी में स्पेस एलोकेट कराना या उनको वापस हटाना, मतलब मेमोरी में जगह बनाना या जगह हटाना, एलोकेट कराना, डी एलोकेट कराना, ये सारे काम भी हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। ऐसे ही हम बात करेंगे दोस्तों फाइल मैनेजमेंट सिस्टम को लेकर के। हमारे कंप्यूटर पे जो हम लोग फाइल क्रिएट करते हैं, हमारी कंप्यूटर पे जो हम फाइल को स्टोर करते हैं, ठीक है, यानी क्रिएट करना, डिलीट करना, उसको रीड करना या उसको राइट करना, नए फोल्डर बनाना, एक फाइल को एक जगह से दूसरी जगह पर भेजना, जो भी काम है वो सब हमारा यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। ऐसी हमारे जितने भी डिवाइसेस होते हैं हमारे कंप्यूटर से जुड़े हुए, जो भी पेरिफेरल डिवाइसेस हैं, चाहे वो प्रिंटर हो, हार्ड डिस्क हो, या नेटवर्क इंटरफेस कार्ड होता है, या और भी जो दूसरे डिवाइसेस हैं कोई भी टाइप के, उन सभी को मैनेज ये करता है। यूजर इंटरफेस भी हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम देता है, या तो आप कमांड टाइप करके भेजें, या कहीं किसी बटन पे क्लिक करके भेजें, या टच करके भेजें। तो ये सारे फीचर्स भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम देता है, चाहे वो कमांड लाइन इंटरफेस हो या फिर graphical user interface. Graphical user interface क्या होता है दोस्तों, जैसे यहाँ पर आप देखें टच कर सकते हैं, मैं टच करता हूं, यहाँ से मैं कलर चेंज कर सकता हूं। तो ये जो आप देख रहे हैं अभी, ये जो मैंने कलर चेंज किया है वो कैसे किया है, ग्राफिकली इस तरीके से। और दूसरा आपके पास क्या ऑप्शन होता है कि आप कमांड लिख लिख के भी कंप्यूटर को बता सकते हैं। तो पहले के जमाने में हम लोग कमांड लिखते थे, जमाना मतलब वैसे अभी भी यूज करते हैं विंडोज में कमांड लाइन हम लोग यूज करते हैं, कमांड प्रॉम्प्ट, ठीक है। तो कमांड लाइन इंटरफेस भी होता है जिसमें केवल कमांड लिखते हैं हम, और मोस्टली हम लोग जो यूज करते हैं वो क्या होता है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। तो ये कौन प्रोवाइड कराएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम। ऐसे ही सिक्योरिटी ये प्रोवाइड कराएगा दोस्तों आपको, ठीक है। जो सिक्योरिटीज है, जैसे आप जानते होंगे आपके मोबाइल में आपने लॉक होता है तो आप क्या करते हैं, कुछ नंबर होंगे जैसे सपोज 1 2 3 4 5 6, या कोई पैटर्न आपके पास होगा, या फेस डिटेक्शन होगा, या वॉइस पे आपका होगा। तो जो भी टाइप आप देखना चाहें वो सारे के सारे सिक्योरिटी और जो एक्सेस कंट्रोल है, किस ऐप को क्या परमिशन देनी है, वो सारे के सारे यहाँ पर ओएस मैनेज करता है। फिर जो नेटवर्किंग है, दो कंप्यूटर्स के बीच में जब आप डेटा को ट्रांसफर करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, तो वो भी हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम करवाता है। किसी भी टाइप की अगर कोई एरर आती है, उन एरर को डिटेक्ट करने का काम, उन एरर को हैंडल करने का काम, मैनेज करने का काम, मेंटेन करने का काम सारा हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। तो ऐसे और भी बहुत सारे फंक्शंस हो सकते हैं, लेकिन कुछ कॉमन फंक्शंस हम लोग यहाँ डिस्कस कर रहे थे। इसी तरीके से दोस्तों नेक्स्ट अपने पास आता है टाइप्स। अब देखिए अभी हमने क्या देखा था, ऑपरेटिंग सिस्टम के कॉमनली जो यूज होते हैं उनके नाम देखे थे, जैसे विंडोज या फिर लाइनक्स या यूनिक्स या मैक, जो भी नाम थे वो सब क्या है, नाम है। लेकिन ये जो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं उनके टाइप अलग-अलग होते हैं काम के हिसाब से भी। कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं दोस्तों जो केवल एक यूजर को एक टाइम पे काम करने की परमिशन देता है, जबकि कुछ होते हैं जो मल्टी यूजर को काम करने की परमिशन देता है, एक साथ एक से ज्यादा लोग काम कर सकते हैं। ऐसे ही कुछ आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं जो सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, एक टाइम पर एक ही प्रोग्राम चलेगा, एक टाइम पे एक ही काम होगा। जबकि मल्टीटास्किंग में क्या होता है, एक साथ एक से ज्यादा सॉफ्टवेयर आप चला सकते हो, जैसे आप मीडिया प्लेयर चला के गाने भी सुन सकते हो और सेम टाइम पर आप वहां ब्राउजर भी चला करके चैट कर सकते हो या कुछ और भी, ठीक है। एक होता है दोस्तों आपके पास मल्टी थ्रेडिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, ऐसे ही ग्राफिकल यूजर इंटरफेस सपोर्ट करता है ऑपरेटिंग सिस्टम, ऐसे ही आपके पास रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। इसी तरीके से एक नाम है जो मैंने नहीं लिखा है यहाँ, एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम भी होता है। तो ऐसे बहुत सारे अलग-अलग टाइप के ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। इनमें से कुछ कॉमन है दोस्तों, ये स्टार्टिंग के जो चार पांच आप नाम देख रहे हैं ये आपके एग्जाम में आने लायक क्वेश्चंस बनते हैं।
सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। सिंगल यूजर का मतलब है एक लड़की है जो कंप्यूटर चला रही है, एक टाइम पर एक ही यूजर उस कंप्यूटर को यूज कर सकता है, भले अकाउंट अलग अलग हो लेकिन एक टाइम पर एक ही बंदा टाइप करेगा। ऐसा नहीं हो सकता है एक साथ दो लोग मिलकर के टाइप करो, एक साथ दो लोग मिलकर के काम कर रहे हो। और अगर कर रहा है तो वो फिर किसी सर्वर को यूज कर रहा होगा दोस्तों। मतलब मैं और मेरा एक दोस्त, हम दोनों मिलके एक ही सॉफ्टवेयर पे, एक ही मतलब कह सकते हैं कि सर्वर को यूज करते हुए काम कर रहे हैं, ठीक है। तो उस टाइम पर वो ऑपरेटिंग सिस्टम जिस जो सर्वर जिस पे इस सर्वर पे जो ऑपरेटिंग सिस्टम डाला गया है वो कौन सा होगा हमारे पास, मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम। तो एक जनरली हमारे कंप्यूटर में जो होता है वो तो कौन सा होता है, सिंगल यूजर, ठीक है। और एक क्या आपके पास मल्टी यूजर भी होता है। तो single user and operating system that supports only one user at a time, एक समय पे एक यूजर को ही परमिशन देता है काम करने की, जैसे कि विंडोज हो गया, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया। लेकिन अगर आप मल्टीपल यूजर एक साथ काम करना चाहते हो एक सर्वर को यूज करके, अब मतलब मैं चाहता हूं मैं भी सर्वर को यूज करूं, कोई और भी उस सर्वर पे डेटा भेज सके, और सर्वर पे आपको फिर जो है वो यहाँ पर यूज करना पड़ेगा सर्वर के लिए, जैसे विंडोज सर्वर हो गया, लाइनक्स हो गया, यूनिक्स हो गया, ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम। तो an operating system that allows multiple user to access the computer resources simultaneously, ठीक है। तो मल्टीपल यूजर एक साथ उस कंप्यूटर को यूज कर सकते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम। अब यहाँ पर देखेंगे दोस्तों एक कंप्यूटर पे एक से ज्यादा सॉफ्टवेयर यूज हो रहे हैं, शायद वहां पर जो है हम लोग ईमेल यूज कर रहे हैं, या फिर हम लोग वहां पर यूट्यूब चला रहे हैं, या सपोज एक्सेल खोल के बैठे हैं, वर्ड खोल के बैठे हैं, ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर, मल्टीपल सॉफ्टवेयर्स अगर आप एक साथ चला रहे हैं, जैसे आप कैमरा भी ऑन करे हुआ है आपका, या कॉल भी चल रही है और व्हाट्सएप भी चल रहा है, तो एक साथ जब एक से ज्यादा प्रोग्राम चलते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, जो मल्टी प्रोग्रामिंग को सपोर्ट करता है, या फिर मल्टीटास्किंग जो मल्टीटास्क को सपोर्ट करता है, एक ही चीज है। ऐसे ही अगर जो एक ही टास्क को सपोर्ट कर रहा है, सिंगल टास्किंग या सिंगल प्रोसेसिंग या सॉरी सिंगल टास्किंग और सिंगल प्रोग्रामिंग कहलाता है। तो an operating system that can only execute one program at a time, वो तो क्या कहलाएगा, सिंगल टास्किंग। और an operating system that can run multiple program simultaneously, वो क्या कहलाएगा, मल्टीटास्किंग। जैसे आजकल आपको जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम मिलते हैं दोस्तों, वो सारे के सारे आपके पास मल्टीटास्किंग ही सपोर्ट कराता है। फिर एक नाम आता है जीयूआई और सीयूआई। सीयूआई का मतलब है कैरेक्टर यूजर इंटरफेस, जिसमें हम कमांड टाइप करते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा आपके कंप्यूटर में अगर आप जाके लिखेंगे स्टार्ट बटन पे क्लिक करके सीएमडी, तो कमांड लाइन आपके सामने ओपन हो जाएगी और फिर वहां आपको कमांड टाइप कर करके ही काम कराना है, भले ही किसी फोल्डर को ओपन करना हो, नई फाइल बनानी हो, सेव करना हो, कुछ भी।
और एक होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। आप माय कंप्यूटर पे जाके डबल क्लिक करते हैं, ओपन होता है, डी ड्राइव पे जाते हैं, एक पर्टिकुलर फोल्डर पे जाते हैं, क्रॉस बटन पे क्लिक करते हैं, मेन्यूज पे क्लिक करते हैं, तो वो क्या है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। आजकल सीयूआई को यूज कम किया जाता है या ना के बराबर यूज किया जाता है, कोई करता भी है तो वो फिर दोस्तों प्रोग्रामर ही होगा, अदरवाइज हम लोग क्या यूज करते हैं, graphical user interface. An operating system that use graphical elements like Windows, icons, menus, ये सारे जो काम करता है वो क्या कहलाता है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। ऑलमोस्ट सारे ऑपरेटिंग सिस्टम, चाहे वो यूबंटू हो, मैक हो, विंडोज हो, लाइनक्स हो, ये सब कहीं ना कहीं दोस्तों जीयूआई को सपोर्ट करता है, जबकि सीयूआई भी होता है। ये यूजर को कहता है कि आपको अपने कंप्यूटर में टेक्स्ट बेस्ड कमांड टाइप करने पड़ेंगे। इसलिए सीयूआई को दोस्तों क्योंकि कैरेक्टर टाइप करते हैं तो कैरेक्टर यूजर इंटरफेस भी कहते हैं और सीएलआई भी कहते हैं क्योंकि उसमें कमांड लाइन इंटरफेस आपको मिलता है। जैसे डॉस हो गया, जैसे यूनिक्स शेल हो गया, विंडोज कमांड प्रॉम्प्ट हो गया, विंडोज में हम अभी मैं आपसे कह रहा था कमांड प्रॉम्प्ट होता है। तो ऐसे आप अलग अलग टाइप के ऑपरेटिंग सिस्टम्स को यूज करके कैरेक्टर या फिर ग्राफिकल्स को यूज कर सकते हैं। इसी टाइप से दोस्तों एक मल्टी थ्रेडिंग आता है। मल्टी थ्रेडिंग का मतलब क्या हो गया है कि एक साथ में, मतलब मेरा एक सॉफ्टवेयर चल रहा है, उसका कुछ पार्ट ये, मतलब जब सीपीयू में प्रोसेस होने के लिए जा रहा है तो एक पार्ट यहाँ से अलग जा रहा है, दूसरा पार्ट जा रहा है, तीसरा पार्ट जा रहा है, चौथा पार्ट, पांचवा पार्ट, छठा पार्ट। ऐसे हो सकता है कि एक ही प्रोग्राम को हम लोग अलग-अलग पार्ट में डिवाइड करके प्रोसेस कराएं। जैसे एम एस वर्ड की बात करता हूं तो मैं कैरेक्टर टाइप करता हूं, उसमें स्पेलिंग भी चेक हो रही है, एक नया थ्रेड है जो स्पेलिंग चेक कर रहा है, एक ग्रामर चेक कर रहा है, एक ऑटो करेक्ट कर रहा है, एक ये देख रहा है कि मेरा फॉन्ट साइज, कलर, बैकग्राउंड ये सब क्या है। तो ऐसे मल्टीपल आपके पास थ्रेड्स कई बार काम करते हैं। तो इन दिनों में आप जो भी कंप्यूटर यूज कर रहे हैं उसमें अगर आप विंडोज या दूसरे जो भी यूज करते हैं उन सभी के अंदर दोस्तों मल्टी थ्रेडिंग सपोर्ट मिलता है। तो हम जो बात करें विंडोज, ये विंडोज मल्टी थ्रेडिंग सपोर्ट कर रहा है, मल्टी टास्किंग सपोर्ट कर रहा है, सिंगल यूजर सपोर्ट कर रहा है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस सपोर्ट कर रहा है। तो ये सब कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ कनेक्टेड फीचर्स हैं, ठीक है। तो मल्टी थ्रेडिंग क्या है? An operating system that support the execution of multiple threads within a single process. एक ही प्रोसेस को मल्टीपल थ्रेड्स के अंदर डिवाइड करके प्रोसेस करवा रहा है। इसी टाइप से आता है दोस्तों बैच ऑपरेटिंग सिस्टम। हालांकि ये अब यूज नहीं होता, अर्ली मेन फ्रेम सिस्टम में इसका यूज होता था, जिसमें हम लोग यहाँ से क्या करते थे, कंप्यूटर एक डेटा भेज रहा है, दो भेज रहा है, तीसरा भी भेज रहा है, चौथा भी भेज रहा है। तो ऐसे जो अलग-अलग यूजर होते थे, मान लो ये इनके नाम है ए बी सी डी, तो कंप्यूटर ए का डेटा जा रहा है सर्वर के पास, फिर बी का जा रहा है, सी का जा रहा है, डी का जा रहा है, वापस ए का जा रहा है, बी का जा रहा है, सी का जा रहा है, डी का जा रहा है, एक एक करके आपके बैच वाइज चला करते थे, ठीक है। लेकिन अगर अपन बात करें तो ये तो हो गई पुरानी बात, लेकिन आजकल हम लोग जो यूज करते हैं वो टाइम शेयरिंग और लगभग कॉन्सेप्ट यही है, बट थोड़ा सा नया कुछ है, ठीक है। तो दीज, uh, कह सकते हैं कि system execute job in batches without यूजर इंटरेक्शन। इसमें क्या होता था, आपका जो डेटा है वो बैच वाइज जाता था और आपका वो डेटा प्रोसेस होता था। इसी टाइप से नेक्स्ट जो नाम है वो है अपने पास दोस्तों टाइम शेयरिंग सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम। इसमें क्या होता है, जैसे मैं कह रहा था आपको सीपीयू का जो टाइम है, ठीक है, मान लो एक सेकंड एक सेकंड के चार हिस्से, दस हिस्से, पंद्रह हिस्से बन गए, ठीक है, एक सेकंड के भी, मतलब हो सकता है कि वो माइक्रो सेकंड्स में डिवाइड करता हो और फिर वो अलग अलग यूजर्स को, मान लो जैसे एक यूजर, दूसरा, तीसरा, चौथा, अलग अलग यूजर है और आप डेटा भेज रहे हो सर्वर के पास, ठीक है, तो इस टाइम पे क्या होगा, या अगर अपन बात करें एक ही कंप्यूटर पे भी, तो मान लो मेरे कंप्यूटर के अंदर जो है एमएस वर्ड भी चल रहा है, बैकग्राउंड में गाने भी चल रहे हैं और इंटरनेट भी चल रहा है, तो मेरा सीपीयू जो है पहले इस डेटा को प्रोसेस करेगा, फिर इसको करेगा, फिर इसको करेगा, वापस इसको करेगा, इसको, इसको। तो ये भी क्या है आपके पास वैसे ही हो गया जैसे अभी हम लोग बात कर रहे थे कि हमारा जो डेटा है वो आ, कह सकते हैं कि स्लाइसेस वाइज सीपीयू टाइम के हिसाब से डिवाइड होकर के कभी इसको टाइम, इसको टाइम, इसको टाइम, फिर इनको, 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 और इतना फास्ट होता है दोस्तों, एक सेकंड में इनकी चांस कम से कम 10, 15, 20 बार आ चुकी होगी। आप एक की टाइप करेंगे जब तक इसका डेटा प्रोसेस हो चुका होगा, ऐसे, ठीक है। तो ये आपके पास था टाइम शेयरिंग। इसमें अगर बात करें मल्टीटास्किंग कैपेबिलिटीज होती है, इंटरेक्टिव यूजर सेशन होता है, और ऐसी हम लोग यहाँ पर बात कर सकते हैं resource sharing among multiple user. तो आप अपने मल्टीपल यूजर्स में अपने रिसोर्सेज को भी शेयर कर सकते हैं। इसी टाइप से दोस्तों नेक्स्ट है आपके पास distributed operating system. Distributed operating system क्या होता है कि सपोज कि आप कई बार एक सर्वर से कनेक्ट करते हैं, जैसे मान लो गूगल से कर रहे हो, फेसबुक से कर रहे हो, तो क्या गूगल का सर्वर एक ही कंप्यूटर होगा क्या? नहीं, उसके बहुत सारे सर्वर होते हैं। मान लो एक बेंगलोर में, एक हैदराबाद में, एक चेन्नई के अंदर है, मान लो एक गुड़गांव में, नोएडा में, इंडिया इंडिया में दोस्तों उसके इतने सारे सर्वर हो गए। ऐसे दुनिया भर में उसके बहुत सारे सर्वर्स होंगे और वो सारे सर्वर कहीं ना कहीं एक मेन सर्वर के साथ कनेक्ट होते हैं। और जब भी हम अगर कुछ सर्च करते हैं गूगल के साथ, तो ये सारे के सारे मिलकर के एक साथ काम करते हैं। ये सारे के सारे कंप्यूटर्स वैसे तो सारे इंडिपेंडेंट कंप्यूटर्स हैं, लेकिन ये ग्रुप में मिलकर के काम करते हैं ताकि ये एक कह सकते हैं कि मतलब एक ढंग से इसका काम कर सके, स्मूथली इसमें काम हो सके। तो क्या होता है distributed operating system? This manage a group of group of independent computers and present them as a single coherent system to user. User को बताता है ये एक ही कंप्यूटर है, यूजर को तो पता ही नहीं, सर्विस ले रहा है, लेकिन बैकग्राउंड में वो दूसरे कंप्यूटर्स के साथ से सर्विस लेता रहता है ऐसे, ठीक है। तो ये आपके पास इसके एग्जांपल्स कह सकते हैं, जैसे कि गूगल्स का एंड्रॉइड हो गया इन क्लाउड एनवायरनमेंट, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्लाउड एनवायरनमेंट में इसको यूज करते हैं गूगल की सर्विसेज को, अपाचे हेडॉप है आपके पास, ऐसे और भी नाम हो सकते हैं। फिर हम बात करते हैं दोस्तों रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम को लेकर के। रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम ऐसे होते हैं जो मोस्टली यूज किए जाएंगे, जैसे कि आप कह सकते हैं कि हॉस्पिटल्स में कुछ डिवाइसेस में एम्बेडेड डिवाइसेस होते हैं उनमें इनको यूज किया जाता है, या अपन कह सकते हैं एयर ट्रैफिक जो है एयरलाइंस उसके उनके मैनेज करने के लिए इसको यूज किया जाता है। ऐसे ही अगर अपन बात करें स्पेस में जो सैटेलाइट कम्युनिकेशन वगैरह, तो वहां पर इनको मोस्टली यूज किया जाता है। इसमें क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट क्या बात है कि जो भी डेटा आपको प्रोसेस करना है वो इमीडिएट प्रोसेस होगा और एक टाइमली रेस्पॉन्स उसका मिलेगा, इसमें डिले नहीं हो सकता। तो ये स्पेशल टाइप का आपके पास एक फीचर इसके अंदर होता है। जनरली दोस्तों जो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम है ये हम हमारे घर में जो स्मार्ट टीवीज या जो डिवाइसेस होते हैं एम्बेडेड, उन सभी में हम इसको यूज भी करते हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट, तो हमारे पास आता है embedded operating system. Embedded operating system क्या है, ये ऐसे एम्बेडेड डिवाइसेस होते हैं, उनके ऊपर इनको यूज किया जाता है। इसके साथ साथ हम इसमें आरटीओएस को भी यूज कर सकते हैं। तो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, तो एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम क्या हो गया, these are special operating system design to operate on embedded system. Embedded system क्या हो गया, मैंने कहा था छोटे छोटे डिवाइसेस जो अपने आप में एक छोटा सा काम कर सकते हैं। जैसे आपके घर में माइक्रोवेव ओवन है, तो वो क्या काम कर रहा है दोस्तों, खाना बनाना, ये वो, मतलब उसको जो गर्म करना, एक्स वाई जेड जो भी, तो उसके लिए उसमें भी एक सॉफ्टवेयर होगा। आपकी वॉशिंग मशीन में एक सॉफ्टवेयर होगा, आपके पास वियरेबल डिवाइसेस है उसके अंदर आपके पास में कोई ना कोई सॉफ्टवेयर होगा, आपकी स्मार्ट टीवी का एक सॉफ्टवेयर होगा। तो जो छोटे छोटे डिवाइसेस है, इनफैक्ट आपकी कार का या आपकी बाइक में भी आपके पास, जैसे बाइक का आपके पास एबीएस होता है तो उसमें भी एक सॉफ्टवेयर होता है। तो ये जो सॉफ्टवेयर्स आपके पास होते हैं वो यहाँ कह सकते हैं डेडिकेटेड डिवाइसेस के लिए होता है। तो उसका जो सॉफ्टवेयर है, उसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम, उसको हम क्या बोलते हैं यहाँ पर, एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, तो ये क्या है, how it works, the OS is tailored for specific hardware and application often with a focus on real time performance. तो मोस्टली ये आपके पास जो रियल टाइम परफॉर्मेंस पे ही ध्यान देता है। जैसे एंड्रॉइड की जो स्मार्ट टीवीज है, आईओएस के वियरेबल्स है, आरटीएमएस है, ये सब कहीं ना कहीं आपके पास एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम को सपोर्ट करता है। इसी तरीके से दोस्तों नेक्स्ट हम लोग जो बात करने वाले हैं वो है विंडोज 11। अब विंडोज 11 हो या 10 हो या आपके पास उससे पहले 8.1, 8 या 7, आपने विस्टा, एक्सपी ऐसे नाम सुन रखे हैं दोस्तों। विंडोज क्या है कि हमेशा कुछ ना कुछ टाइम बाद में कुछ अपना नया वर्जन लेकर के आता है और जो नया वर्जन होता है उसमें फीचर्स भी एडवांस होते हैं। तो अभी जो आपके पास में विंडोज आया है 10 जो था, उससे थोड़ा और एडवांस आ चुका है विंडोज 11। क्या है तो विंडोज 11 जो है वो एक नया ऑपरेटिंग सिस्टम है, एक नया वर्जन है माइक्रोसॉफ्ट का और इसमें एक फ्रेश लुक है आपके पास, कुछ न्यू फीचर्स हैं और इजीली आप अपने कंप्यूटर को इसको यूज कर सकते हैं। क्या है विंडोज 11, इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं दोस्तों। स्टार्ट मेन्यू जो है वो बहुत अच्छा आपको मिल गया है, आपकी स्क्रीन सेंटर में आ गई, जैसे यहाँ बीच में आ चुकी है। इसी टाइप से रीडिजाइन टास्क बार है, टास्क बार इसकी जो है वो सेंटर में आ गई और बहुत अच्छे से उसने मैनेज कर रखा है उसको भी।
स्नैप लेआउट है जो कि आप मैक्सिमाइज बटन पे जाकर के आप अपने एप्लीकेशंस को अच्छे से मैनेज कर सकते हैं नीटली। ऐसे ही आपके पास विजेट्स हैं तो अलग-अलग टाइप के विजेट्स हैं, जैसे कि कैलेंडर हो गया, वेदर हो गया, न्यूज़ हो गया, इन सभी को आप अपने हिसाब से पर्सनलाइज कर सकते हैं। इसी तरीके से दोस्तों आपके पास वर्चुअल डेस्कटॉप है, आप वर्चुअल डेस्कटॉप को यूज कर सकते हैं गेमिंग्स वगैरह में। आप गेमिंग के इसमें फीचर्स आपको मिल जाते हैं। आप माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को यूज करके ऐप्स को डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आपको टच पैड मिल जाता है, पेन सपोर्ट मिल जाता है, आप लिख भी सकते हैं। अगर आपके पास टच टच वाला अगर आपके पास में लैपटॉप है तो वहाँ आपको पेन सपोर्ट मिल जाएगा, टच का ऑप्शन भी आपको यहाँ मिल जाएगा। हालांकि टच तो आपके पास पहले से भी था, ठीक है। ऐसे कुछ फीचर्स हैं दोस्तों वो बहुत सारे जो आप यहाँ देख सकते हैं। परफॉर्मेंस बहुत अच्छे से इंप्रूव कर सकते हैं, सिक्योरिटी के फीचर और इसमें अच्छे हो चुके हैं, आपके पास डेटा प्राइवेसी प्रोटेक्शन और ज्यादा है। ऐसे हम कह सकते हैं एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग जब हम काम कर रहे हैं, वर्क एंड एनवायरनमेंट दोनों के अकॉर्डिंग दोस्तों इसने बहुत अच्छे से काम किया है। यूजर फ्रेंडली स्टाइल आपको यहाँ मिल जाती है, एफिशिएंट तरीके से आप काम कर सकते हैं ताकि विंडोज 11 में काम करना आपके लिए बहुत ज्यादा आसान हो सकता है। तो कुल मिलाकर के दोस्तों ऑलमोस्ट हम लोग इस इस चैप्टर से रिलेटेड सारे टॉपिक्स जो है वो डिस्कस कर चुके हैं। आज एक बार हम लोग इतना ही देख लेते हैं दोस्तों, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। लेकिन आपको बस इतना सा कहना है कि अगर वीडियोस पसंद आ रहे हैं लाइक जरूर कीजिए दोस्तों, पॉजिटिव कमेंट आप जरूर डालिए जो कहीं ना कहीं हम लोगों को मोटिवेट करते हैं। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.